नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर गौरव सिंह है। मैं इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय के शिक्षा विद्यापीठ में सहायक आचार्य हूँ और आज आप सबसे शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू होने के बाद इस अधिनियम में एक प्रारंभिक शिक्षक की क्या भूमिका है, उस पर चर्चा कर रहा हूँ। एक प्रशिक्षार्थी होने के नाते मुझे आशा है कि यह विषय आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है और आप इस पर ध्यान देंगे जिससे कि एक शिक्षक के रूप में आपकी क्या भूमिका है, यह आपको स्पष्ट हो पाएगी। मैं बात प्रारंभ करता हूँ शिक्षक प्रशिक्षण से। शिक्षा के अधिकार अधिनियम में यह व्यवस्था दी गई है कि शिक्षक की नियुक्ति के लिए न्यूनतम योग्यता का निर्धारण राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा किया जाएगा, अर्थात एनसीटीई द्वारा किया जाएगा। और एनसीटीई ने प्राथमिक स्तर पर, उच्च प्राथमिक स्तर पर, माध्यमिक स्तर पर और वरिष्ठ माध्यमिक स्तर पर अध्यापकों की नियुक्ति के नियम, मानक, उनकी शैक्षणिक और प्रशिक्षणिक योग्यताएँ क्या होनी चाहिए, इस पर स्पष्टता प्रदान की है। शिक्षक प्रशिक्षण के संदर्भ में शिक्षा के अधिकार अधिनियम में जब यह अधिनियम 1 अप्रैल 2010 से लागू हुआ, तब ये कहा गया था कि प्रत्येक कार्यरत शिक्षक अधिनियम के लागू होने के पाँच वर्ष के भीतर उचित प्रशिक्षण पूर्ण कर लेगा, परंतु यह उद्देश्य 31 मार्च 2015 तक पूरा नहीं हो सका और इसी का परिणाम था कि 2017 में शिक्षा के अधिकार अधिनियम में एक संशोधन अधिनियम पारित किया गया। इस संशोधन अधिनियम के द्वारा प्रत्येक अप्रशिक्षित शिक्षक को अंतिम अवसर के रूप में उचित प्रशिक्षण को पूर्ण करने का एक और अवसर दिया गया है। जब हम शिक्षक के उत्तरदायित्वों की बात करते हैं, तब शिक्षा का अधिकार अधिनियम की धारा चौबीस एक और धारा तेईस की उपधारा एक में शिक्षक के बहुत सारे उत्तरदायित्व बताए गए हैं, जैसे विद्यालय आने में निरंतरता और समयबद्धता का अनुपालन। एक शिक्षक विद्यालय में प्रतिदिन आएगा और समय पर आएगा। दूसरी उसकी भूमिका है पाठ्यक्रम को सुचारू रूप से लागू करना और उसको पूरा करना। अर्थात एक शिक्षक होने के नाते आपको जो पाठ्यक्रम पूरा करना है वह पाठ्यक्रम आप पूर्ण रूप से लागू करेंगे और उसको पूरा करेंगे और उसको निर्धारित समय में पूरा करेंगे। साथ ही ये अधिनियम ये भी कहता है कि प्रत्येक अध्यापक का कर्तव्य है, प्रत्येक शिक्षक का कर्तव्य है कि वह अपने विद्यालय में आने वाले, अपनी कक्षा में पढ़ने वाले प्रत्येक बच्चे की अधिगम योग्यताओं का आकलन करे कि उसकी अधिगम योग्यताएँ क्या हैं, वह किन क्षेत्रों में ज़्यादा योग्यताएँ रखता है, किन क्षेत्रों में उसमें सुधार की आवश्यकता है और यदि आवश्यकता है तो उसको अतिरिक्त उचित अनुदेश प्रदान किया जाए। साथ ही साथ ये अधिनियम कहता है कि प्रत्येक शिक्षक माता-पिता और अभिभावकों के साथ निरंतर बैठकों का आयोजन करेगा, जिनमें वे बच्चों की उपस्थिति, उनकी अधिगम योग्यताएँ, अधिगम में उनकी विशिष्ट प्रगतियाँ या बच्चे से जुड़ी जो अन्य सूचनाएँ और समस्याएँ हैं उनका आदान प्रदान करेगा, जिससे माता-पिता और अभिभावकों की भूमिका भी बच्चों के विकास में सुनिश्चित की जा सके। अनुच्छेद 27 में स्पष्ट किया गया है कि कोई भी शिक्षक किसी भी गैर शैक्षणिक कार्य में लिप्त नहीं होगा, कुछ को छोड़कर। उसमें लिखा है किसी भी शिक्षक की गैर शैक्षणिक कार्यों हेतु तैनाती निषिद्ध है। किसको छोड़कर? जो 10 वर्षीय जनगणना देश में होती है, या यदि कहीं कोई आपदा आ जाती है तो आपदा राहत के कार्य में यदि शिक्षक को लगाया जाता है, या फिर जो स्थानीय निकाय के, राज्य के या केंद्र सरकार के चुनाव होने हैं। तो चुनाव, जनगणना और आपदा राहत को छोड़कर अन्य किसी भी गैर शैक्षणिक कार्य में शिक्षक की तैनाती शिक्षा के अधिकार अधिनियम में निषिद्ध की गई है। ये शिक्षकों के शैक्षिक अधिकारों को बचाए रखने का एक बहुत अभिनव प्रयास है, क्योंकि अक्सर कई विद्यालयों में शिक्षकों से बात करने पर उनकी ये शिकायत रहती थी कि वो कई सारे गैर शैक्षणिक कार्यों में लिप्त रहते हैं, इसलिए शैक्षणिक कार्यों के लिए उचित समय नहीं दे पाते। शिक्षा के अधिकार अधिनियम में इस पर विशेष ध्यान दिया गया है। शिक्षा के अधिकार अधिनियम का अनुच्छेद 28 यह स्पष्ट करता है कि कोई भी शिक्षक किसी व्यक्तिगत शिक्षण गतिविधि या ट्यूशन में स्वयं को लिप्त नहीं करेगा। अर्थात ट्यूशन पढ़ाना, किसी को व्यक्तिगत उसके घर पर जाकर या अपने घर पर बुलाकर शिक्षण कराना, यह निषिद्ध है। यह भी आपको जानने की आवश्यकता है। साथ ही इसमें यह भी कहा गया है कि एक शिक्षक ये सुनिश्चित करेगा कि वह जब शिक्षा प्रदान कर रहा है तब विद्यालय में संवैधानिक मूल्यों का संरक्षण हो रहा हो, उनके साथ समन्वय स्थापित हो, समता समानता के जो लक्ष्य हैं वह प्राप्त हों, बच्चों का सर्वांगीण विकास हो, इसको भी शिक्षक को सुनिश्चित करना है। बच्चे की ज्ञान, क्षमता और उसकी प्रतिभा का विकास हो, ये भी शिक्षक की जिम्मेदारी है। बच्चे की शारीरिक और मानसिक योग्यताओं का अधिकतम सीमा तक, ऑप्टिमम लेवल तक विकास हो, ये भी शिक्षक की जिम्मेदारी है। और शिक्षक को इसके लिए क्रियाकलापों द्वारा, अन्वेषण द्वारा या खोज द्वारा एक ऐसा वातावरण तैयार करना है जो बाल केंद्रित परिवेश हो और बाल मित्रवत परिवेश हो, जहां बालक और शिक्षक के बीच एक अच्छा वातावरण हो, ऐसे वातावरण में वह शिक्षण प्रदान करे। शिक्षा के अधिकार अधिनियम में यह भी स्पष्ट किया गया है कि जहां तक व्यवहारिक हो, बच्चे की शिक्षा उसकी मातृभाषा के माध्यम से ही दी जाए। शिक्षक को ये प्रयास करने हैं कि बालक जब विद्यालय में आए या जब शिक्षा प्राप्त करे तो वह भय, मानसिक अभिघात और चिंता से मुक्त हो। साथ ही वह स्वतंत्र रूप से अपना मत व्यक्त कर सकने के योग्य हो। यह भी जिम्मेदारी एक शिक्षक की है।
बालक की समझने की शक्ति और उसको उपयोग करने की उसकी योग्यता का व्यापक और सतत मूल्यांकन करना एक शिक्षक की भूमिका है, शिक्षक की ज़िम्मेदारी है। चूँकि आप शिक्षक हैं, आप शिक्षक बनेंगे, आप प्रारंभिक विद्यालयों में जाएँगे। हमारे प्रारंभिक विद्यालयों में एक महत्वपूर्ण मुद्दा है शिक्षकों की संख्या, कितने शिक्षक होने चाहिए। यदि आप शिक्षा का अधिकार अधिनियम देखेंगे तो उसमें कहा गया है कि प्राथमिक स्तर पर शिक्षक छात्र अनुपात एक अनुपात तीस या उससे कम होना चाहिए। और उसके लिए ये प्रावधान थे कि छः माह में सभी विद्यालय ऐसी पहचान कर लेंगे कि उनको कितने अध्यापक चाहिए। और इसके लिए उन्होंने गणना दी कि यदि साठ बच्चों तक की संख्या है तो विद्यालय में कम से कम दो शिक्षक होने चाहिए, इकसठ से नब्बे तक है तो तीन होने चाहिए, इक्यानवे से एक सौ बीस तक है तो चार होने चाहिए, एक सौ इक्कीस से दो सौ तक है तो पाँच हो सकते हैं। और उसमें यह भी कहा गया कि डेढ़ सौ से अधिक हैं तो उसमें पाँच शिक्षक और एक प्रधानाचार्य होना चाहिए। इसी तरह से जब उच्च प्राथमिक स्तर की बात हुई, कक्षा छः से आठ तक की जब हम बात करते हैं तो शिक्षा के अधिकार अधिनियम में कहा गया है कि इस स्तर पर भी कम से कम प्रत्येक पैंतीस छात्रों पर एक शिक्षक सुनिश्चित किया जाए। प्रत्येक कक्षा में न्यूनतम एक शिक्षक हो और विद्यालय में जो शिक्षक हैं उनमें कम से कम एक शिक्षक विज्ञान और गणित विषय का, एक शिक्षक सामाजिक विषय का, एक शिक्षक भाषा का अवश्य होना चाहिए। जिन विद्यालयों में बच्चों की संख्या सौ से अधिक है वहाँ पूर्णकालिक रूप से एक प्रधानाचार्य हो और साथ ही कला शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य और शारीरिक शिक्षा के लिए और वर्क एजुकेशन या कार्य शिक्षा के लिए उन जगहों पर अंशकालिक शिक्षकों की नियुक्ति की जा सकती है। शिक्षा के अधिकार अधिनियम के परिशिष्ट को यदि आप देखेंगे तो आप पाएँगे कि वहाँ एक विद्यालय के न्यूनतम कार्य दिवसों और एक शैक्षणिक वर्ष के कार्य घंटों का भी स्पष्टीकरण दिया गया है। एक शैक्षणिक वर्ष में कक्षा एक से पाँच तक लगभग 200 कार्य दिवस होने चाहिए, जबकि कक्षा छः से आठ तक एक वर्ष में लगभग 220 कार्य दिवस होने चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा कि कक्षा एक से पाँच तक कम से कम 800 शिक्षण घंटे और कक्षा छः से आठ तक कम से कम 1000 शिक्षण घंटे का शिक्षण सुनिश्चित किया जाना चाहिए। शिक्षा के अधिकार अधिनियम में शिक्षक के लिए ये भी कहा गया है कि शिक्षक को प्रति सप्ताह न्यूनतम 45 शिक्षण घंटे मिलेंगे, जिसमें उसकी तैयारी के घंटे भी सम्मिलित हैं। प्रत्येक कक्षा में खेल सामग्री, खेल और क्रीड़ा उपकरण भी उपलब्ध कराए जाएँ। इसके साथ साथ यदि आप शिक्षा के अधिकार अधिनियम को देखें तो वहाँ बच्चों के समावेशन के लिए भी उचित प्रावधान किए गए हैं। जैसे यदि आप परिभाषाओं में आएँगे तो आप देखेंगे वंचित वर्गों के बच्चों की परिभाषा की बात की गई है तो वहाँ पर अशक्त बच्चों को उसमें सम्मिलित किया गया है, दिव्यांगजनों को उसमें सम्मिलित किया गया है। और इसमें स्पष्ट प्रावधान है कि किसी भी बच्चे की किसी भी प्रकार की अशक्तता को आधार बनाकर उसे विद्यालय में प्रवेश देने से मना नहीं किया जा सकता। उसको विद्यालय में समावेशी वातावरण में प्रवेश देना ही होगा। साथ ही वंचित वर्गों के बच्चों को निजी विद्यालयों में 25 प्रतिशत स्थानों पर निशुल्क प्रवेश के अवसर प्रदान किए गए हैं। कहा गया है कि सभी निजी विद्यालय जो वित्तविहीन विद्यालय हैं, वे अपनी कुल प्रवेश की जो संख्या है उसकी 25 प्रतिशत स्थानों पर वंचित वर्ग के बच्चों को निशुल्क प्रवेश देंगे और उनके शुल्क का पूर्ति स्थानीय निकाय, राज्य सरकार या केंद्र सरकार, जो भी सरकार ने उनको मान्यता दी है, वह करेगी। तो इस प्रकार से शिक्षा के अधिकार अधिनियम में यदि हम शिक्षकों की दृष्टि से देखें तो उनकी बहुत सारी भूमिकाओं को स्पष्ट किया गया है, उन पर बहुत सारी जिम्मेदारियाँ दी गई हैं, उनकी समस्याओं को ध्यान में रखा गया है और साथ ही उनको अपने कार्यों को ठीक ढंग से करने के लिए प्रेरित किया गया है। जहाँ अधिनियम विद्यालय में शिक्षकों के निरंतर आने और उनके समय पर आने को प्रेरित करता है, अध्यापकों को पाठ्यक्रम को सुचारू रूप से लागू करने की बात करता है, प्रत्येक बच्चे की अधिगम योग्यताओं के आकलन करने की अपेक्षा करता है माता पिता के साथ बच्चों की जानकारी, उनकी उपस्थिति, उनकी योग्यता, उनकी प्रगति और उससे जुड़ी सूचनाएँ, इनके सतत आदान प्रदान की बात करता है। वहीं दूसरी ओर यह शिक्षक की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए शिक्षक की जनगणना, आपदा राहत और चुनाव को छोड़कर अन्य सभी गैर शैक्षणिक कार्यों में तैनाती को निषिद्ध करता है। साथ ही ये शिक्षकों को ये भी कहता है कि वो किसी भी प्रकार की व्यक्तिगत शिक्षण गतिविधि या ट्यूशन जैसी गतिविधि में सम्मिलित नहीं होंगे। शिक्षा का अधिकार अधिनियम शिक्षकों के बहुत सारे कर्तव्यों को सुनिश्चित करता है। वो कहता है कि एक शिक्षक संवैधानिक मूल्यों की रक्षा करेगा, बच्चों के सर्वांगीण विकास का प्रयास करेगा, उनकी शारीरिक और मानसिक योग्यताओं का अधिकतम सीमा तक विकास करेगा, बाल मित्रवत और बाल केंद्रित परिवेश में क्रियाकलाप, अन्वेषण और खोज के माध्यम से अधिगम सुनिश्चित करेगा, प्रयास करेगा कि ऐसा वातावरण बने जहाँ बच्चा भय, मानसिक अभिघात और चिंताओं से मुक्त हो, बालक को स्वतंत्र रूप से मत व्यक्त करने में वह सहायता करे, वह बालकों को समझे, उनकी समझने की शक्ति को समझे और उनमें उस योग्यता का विकास करे जिससे बच्चे अपनी समझ का उपयोग कर सकें। साथ ही जो शिक्षकों की तैनाती से जुड़ी समस्याएँ हैं, शिक्षकों के अनुपात से जुड़ी समस्याएँ हैं, शिक्षकों के कार्य दिवसों से जुड़ी मुद्दे हैं, इन पर भी शिक्षा के अधिकार अधिनियम में स्पष्ट रूप से बात की गई है। ऐसे में मुझे लगता है कि एक प्रारंभिक शिक्षक होने के नाते आपका ये कर्तव्य है कि शिक्षा के अधिकार अधिनियम में आपसे जो भी अपेक्षाएँ की गई हैं, चाहे वह आपके कर्तव्यों के रूप में, चाहे वह आपके सामाजिक कर्तव्यों के रूप में, चाहे वह माता पिता से आपके संबंध स्थापित करने के रूप में या देश के विकास में अपने योगदान करने के लिए, आपको उन सब पर एक बार पुनः दृष्टि डालनी चाहिए, अपनी भूमिका को समझना चाहिए, क्योंकि यदि एक शिक्षक होने के नाते आप अपनी भूमिका ठीक प्रकार निभाएँगे तो निश्चित तौर पर शिक्षा के सार्वभौमिकरण के जो लक्ष्य हैं और प्रारंभिक शिक्षा के लिए शिक्षा का अधिकार अधिनियम में जो प्रावधान दिए गए हैं, वे सब ठीक प्रकार लागू हो पाएँगे और शिक्षा वास्तव में बच्चों के लिए एक मौलिक अधिकार बन पाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद।